हाय गाइस, आज हम बनाने वाले हैं सोया मंचूरियन। इतनी ज़्यादा टेस्टी होती है कि आप इसे एक बार नहीं बार बार बनाना चाहेंगे। और मैं आज इसे बहुत ही कम सामान में तैयार करूँगी जिसे आप ज़रूर ट्राई करना चाहेंगे। तो पसंद आए तो ज़रूर इसे लाइक करना, इस Paramparik Rasoi को ज़रूर subscribe करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। चलो स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर ले लिया है एक कटोरी सोयाबीन, उसे मैं रख रही हूँ एक बड़े से बाउल में। और यहाँ पर अब हम डाल देंगे पानी। मैंने इसे खोलते हुए पानी में डायरेक्ट नहीं डाला है, इस तरीके से प्रोसेस करते हैं तो आपकी सोयाबीन जो है वो और भी अच्छे तरीके से फूल के तैयार होती है। मैंने इसे अब गैस पे चढ़ा दिया है और यहाँ पे आपको एक से डेढ़ बॉयल आने तक, एक से दो बॉयल आने तक आपको इसका इंतज़ार करना है। अच्छे तरीके से इसमें बॉयल आने देना, तभी सोयाबीन जो है वो अच्छी तरीके से फूल पाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सोयाबीन में बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे बॉयल आ चुका है और सारे के सारे सोयाबीन बहुत अच्छी तरीके से फूल चुके हैं। तो बस एक से दो बॉयल यहाँ पे आ चुका है। तो अब यहाँ पे हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो बस अभी सोयाबीन को हमें छान लेना है और यहाँ पे सोयाबीन जैसे ही यहाँ पे आप ठंडा हो जाए उसके बाद आप हाथों से इस तरीके से स्क्वीज़ कर देना और यहाँ पे सोयाबीन का कुछ हद तक यहाँ पे आप पानी निचोड़ के बाहर निकाल देना और थोड़ा मोड़ा अगर पानी रह भी जाए तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन हाँ ज़्यादा पानी नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने सोयाबीन के सारे पानी को स्क्वीज़ कर दिया है। उसके बाद रख रही हूँ एक बड़े से बाउल में ताकि हम इसमें कुछ चीज़ें ऐड कर सकें। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे डाल रही हूँ Corn flour. मैं यहाँ पे दो चम्मच Corn flour का इस्तेमाल कर रही हूँ। फिर यहाँ पे जाएगा मैदा। फिर हम यहाँ पे ऐड कर देंगे schezwan chutney. अगर schezwan chutney ना हो तो आप यहाँ पे रेड चिली सॉस का इस्तेमाल कर लेना। अगर वो भी ना हो तो यहाँ पे आप कुछ भी तीखापन के लिए आप ज़रूर डालना यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे हम डाल देंगे Soya sauce. मेरे पास यहाँ पे डार्क Soya sauce था तो मैंने डाल दिया। अब हम यहाँ पे डाल रहे हैं स्वाद के अनुसार नमक। फिर हम यहाँ पे डालेंगे कुटी हुई काली मिर्च और फिर इसके बाद इसे अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर देना है। सोयाबीन में सब कुछ अच्छी तरीके से कोट हो जाने चाहिए, सारे मसाले इक्वली यहाँ पे मिक्स हो जाने चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इसी तरीके से आपको यहाँ पे मिक्स कर लेना है। और अगर आपको लगे कि अच्छी तरीके से ये कोट नहीं हो रहा है तो आप यहाँ पे थोड़े से पानी की छींटे डाल सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सोया पे बहुत अच्छी कोटिंग हो चुकी है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसे जल्दी से लाइक कर दो यार, आपके लाइक एंड कमेंट से मैं बहुत मोटिवेट होती हूँ, तो प्लीज़ do it. तो अब इसे करेंगे हम फ्राई। तो तेल का टेम्परेचर आप मीडियम टू हाई रखना और चम्मच की हेल्प से आप एक एक करके सारे के सारे सोया यहाँ पे आप डाल देना। और इसे हमें तब तक फ्राई करना है जब तक कि इसकी ऊपर की कोटिंग पूरी तरीके से आपको क्रिस्पी क्रिस्पी ना लगे, तब तक आप इसे अच्छी तरीके से फ्राई करना। तो हमारे सोया जो है वो वेल फ्राइड हो चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये गोल्डन ब्राउन तो हो ही चुका है, साथ में ऊपर से बहुत अच्छी तरीके से ये क्रिस्पी बना चुका है इसमें। तो इसे निकाल लेंगे अब हम फटाफट प्लेट में और इसी तरीके से हम बाकी सारे बैचेस फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे सोयाबीन कितनी बढ़िया तरीके से वेल फ्राइड हुए हैं और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है ये। और मन करे तो एक दो खा भी लेना। <laughs> चलो बनाते हैं इसकी gravy. तो gravy बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पैन में ले लिया है थोड़ा सा तेल, उसमें हम डाल देंगे लहसुन। लहसुन को आप थोड़ी देर तक भून लेना। उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे प्याज।
मैंने यहाँ पे दो बड़े प्याज का इस्तेमाल किया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे हम डाल देंगे शिमला मिर्च और शिमला मिर्च को भी हल्का सा हम सौटे कर लेंगे। फिर यहाँ पे हम डाल देंगे टमाटर। टमाटर के मैंने यहाँ पे पल्प निकाल दिए हैं। उसके बाद यहाँ मैंने यहाँ पे इसे डाल दिया है। और यहाँ पे आपको प्याज, शिमला मिर्च और बाकी सारी चीज़ों को बहुत ज़्यादा नर्म नहीं करना होता है, बल हल्का सा आप इसे सॉफ्ट करें। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट कर देंगे तो खाने में आपको बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा। तो बस हल्का सा आप इसे सॉफ्ट कीजिए। तो अब यहाँ पे आप जाएगा schezwan chutney और यहाँ पे मैंने दो चम्मच के लगभग schezwan chutney डाल दिया है। फिर यहाँ पे जाएगा Green chilli sauce. एक बार अच्छी तरीके से हम इसे सौटे कर देंगे। फिर यहाँ पे हम डाल रहे हैं Tomato ketchup. उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे vinegar. फिर यहाँ पे जाएगा Soya sauce और एक बार हम इसे अच्छी तरीके से चला लेंगे। अगर आप इसे ध्यान से देख रहे हैं तो आपको पता चला होगा कि हमने यहाँ पे नमक का इस्तेमाल नहीं किया, वो इसलिए क्योंकि हमने यहाँ पे इतने सारे सॉसेस डाले हैं, उस सब में नमक होता है और हमने सोयाबीन में भी नमक डाला था, तो इसलिए मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा नमक नहीं डाला है। फिर डालेंगे तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए मैंने ऐड नहीं किया है। और आप इसे हाई फ्लेम पे ही कुक करना, जितने भी Chinese food होते हैं वो सारे के सारे हाई फ्लेम पे ही कुक होते हैं, इसलिए आप इसे हाई फ्लेम पे ही कुक करना और इसे लगभग आप एक मिनट तक आप इसे कुक कर लेना। तो अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्ची, इससे मंचूरियन में थोड़ा सा स्पाइसी लुक आएगा और खाने में भी आपको अच्छा लगेगा और देखने में भी लाजवाब लगेगा। फिर लास्ट में हम यहाँ पे ऐड कर देंगे Green chilli, इसलिए मैंने पहले नहीं डाला क्योंकि पहले डाल देते पता ही नहीं चलता कहाँ चला गया, इसीलिए लास्ट में डालेंगे तो बस थोड़ा सा नर्म होगा और खाने में भी आपको अच्छा लगेगा। उसके बाद अब हम यहाँ पे डाल देंगे फ्राई किए हुए सोया और सारे के सारे आपको यहाँ पे सोयाबीन यहाँ पे डाल देने हैं। और ध्यान रहे कि सोयाबीन डाल के आप इसे ज़्यादा देर कुक मत करना वरना ये सौकी हो जाएगा। तो यहाँ पे अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर दे रहे हैं। तो ये लो फाइनली आपकी सोया मंचूरियन बनके तैयार है। कैसी लगी आपको प्लीज़ आप हमें जल्दी से कमेंट में लिख के बता दीजिए। पसंद आई तो ज़रूर इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इस Paramparik Rasoi को ज़रूर subscribe कीजिए। मिलती हूँ फिर से नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और इस Paramparik Rasoi को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। Bye bye.